नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रज्ञा, आप मेरे साथ देख रहे हैं HS news. Festive season एक तरफ जहां लोगों के लिए बाहर लेकर आया, तो वहीं ये automobile sector के लिए भी खुशियां लेकर आया। हाल ही में आई SIAM की रिपोर्ट तो यही कहती है कि बीते महीने Automobile Sector को प्रॉफिट हुआ है। ये प्रॉफिट कितना हुआ है और ये प्रॉफिट क्या फेस्टिव सीजन की वजह से हुआ है? ऐसे ही हम कुछ सवालों के जवाब जानेंगे आज हमारे senior chartered accountant Gopal Kumar Kedia ji से। तो क्या लगता है आपको कि Automobile Sector में जो ये बढ़त देखने को मिली है, ये फेस्टिव सीजन की वजह से देखने को मिली है या फिर आइए आगे कंटिन्यू रहने वाली है?
देखिए, ये पिछले साल 2018 October से Automobile Sector में हम लोग देख रहे हैं कि उनकी बिक्री कम हो रही है और वो दिन प्रतिदिन गिरती चली गई। सितंबर 2019 पिछले महीने तक, दो महीने तक ये कंटिन्यूअस डाउनफॉल जाती रही और इस समय हमारी जीडीपी रेट भी गिर करके पाँच परसेंट पे पिछले तिमाही में आ गई। इससे एक माहौल बन गया कि भारत में क्या मंदी का माहौल है और इस मंदी के माहौल की वजह से कार की बिक्री कम हो रही है। देखिए, जब किसी प्रोडक्ट की बिक्री कम होती है उसके बहुत सारे रीजन होते हैं और जब हम उसको एनालिसिस करते हैं एनालिसिस करते हैं तो उसमें एक मंदी भी उसकी वजह होती है और ये लगता है कि चूंकि भारत में ओवरऑल मंदी है तो हर एक वस्तु जो है कहीं ना कहीं कंजम्पशन उसका कम हो रहा है और हम इस चीज़ को महसूस भी कर रहे हैं कि कंजम्पशन पैटर्न भारत का गिरा हुआ और सरकार उसके लिए कोशिश भी कर रही है कि कंजम कंज्यूमर के पास पैसा बहुत सारा आए और उनका कंजम्पशन बढ़े। मोबाइल सेक्टर में जो कल एक रिपोर्ट आई है SIAM की, उसमें हमने देखा कुछ राहत हमें मिली है। उस राहत में दो लाख पचासी हजार कार जो है ज़्यादा बिकी है हमारी और 0.28%, हालांकि बहुत थोड़ा सा आंकड़ा है लेकिन इतनी बढ़त हुई है। अगर हम इंडियन कल्चर को देखते हैं, इससे पहले पितृपक्ष भारत में चल रहा था, पितृपक्ष में कोई भी गाड़ियां परचेज नहीं करता। जो पोल्यूशन का प्रॉब्लम है भारत में, जो कुछ चेंजेस, पॉलिसी चेंजेस हुए थे, उसके चलते भी बहुत लोगों ने होल्ड अप किया हुआ था कि हम देखते हैं कि क्या सीन आता है, कौन सा स्टैंडर्ड फॉलो होगा भारत में, उसके बाद हम लोग गाड़ी परचेज करेंगे। और दिन प्रतिदिन हमने देखा Automobile Sector की बाट लग गई। लेकिन ये राहत की सांस, राहत की ये माहौल बना अभी कि थोड़ा थोड़ा कंजम्पशन बढ़ रहा है और कार की परचेज हो रही है, जो दो लाख पचासी हज़ार का जो फिगर आया है। लेकिन ये वो कार है जो फैक्ट्री से निकली है। देखिए, ये जो, जो Automobile Sector जो सोसाइटी है इनकी SIAM, ये जो रिपोर्ट इशू करती है, ये करती है कि फैक्ट्री से बन के कार कितनी निकली, ये उसका फिगर है, कितनी एक्चुअली बिकी ये उसका फिगर नहीं है। और ये माना जाता है कि जो कार निकली है वो बिकी भी है। तो राहत की बात है ये।
तो आपको क्या लगता है कि फेस्टिव सीजन की वजह से या फिर ये आगे कंटिन्यू रहने वाला है, ये हमें ऐसी ही बढ़त देखने को मिलेगी? मंदी के बादल अब छट चुके हैं।
नहीं, ये फेस्टिव सीजन का तो इसमें कंट्रीब्यूशन है। अभी दिवाली गया है और लोग सब जो है जैसे ही पितृपक्ष खत्म होता है उसके बाद में कैपिटल एसेट्स परचेज करने का भारत में माहौल बन जाता है और लोगों ने वो परचेज करना शुरू कर दिया पितृपक्ष के तुरंत बाद। उसके बाद जैसे हमारे पास नवरात्रा आए, हमारे पास दशहरा आया, अब दिवाली आई, तो इसमें बहुत सारी परचेजेज होती है, तो ये उसका नतीजा है। लेकिन भारत की जीडीपी रेट जो 5% है वो एक मैंने पहले भी कहा था बहुत टेम्परेरी ये फेज है हमारा, हम उससे ओवरकम कर रहे हैं और हम डॉलर फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी की जो बात कर रहे हैं उसके मध्य बहुत सारे डिसीजन लिए हैं हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने और उसका नतीजा हमें सामने आ रहा है कि कंजम्पशन हमारा बढ़ रहा है, लोगों की कैपेसिटी परचेज करने की बढ़ रही है और ये जो अभी पैटर्न है मेरे को लगता है आगे चलेगा भी।
तो SIAM की रिपोर्ट को आप किस तरह देखते हैं कि नेगेटिव वे में कि सिर्फ 0.28% ही बढ़ा है या फिर ये आगे और बढ़त देखने को मिलेगी, पॉजिटिव वे में किस तरीके से इसे लिया जा सकता है इस समय?
देखिए सीएम की जो रिपोर्ट है ये तो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट है, उन्होंने जो सच्चाई है उस सच्चाई को सामने रखा, लेकिन राहत इसमें है बहुत सारी कि अब हमारा वो कंजम्पशन पैटर्न बढ़ रहा है, कार में भी बढ़ रहा है। कार का कंजम्पशन पैटर्न कम होने की देखिए मैंने शुरू में कहा बहुत सारी वजह है, ओला उबेर का उसमें बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, जिसको कार नहीं परचेज करनी है उसको नहीं करनी है, जिसको परचेज करनी है उसको परचेज करनी है, और जिसको जब जरूरत नहीं है तो वो क्यों परचेज करेगा। तो एक, एक जनरेशन गैप हो रहा है भारत में। जनरेशन गैप की वजह से जो यंग जनरेशन जो आ रहे हैं वो नहीं चाहते कि हम कार परचेज करके उसका कैपिटल इन्वेस्टमेंट करें, हम उसमें ड्राइवर का खर्चा हम उसमें लगाएं, उसमें पेट्रोल का उनका खर्चा होता है। और एक अगर हम एक इकोनॉमिक दृष्टि से अगर कैलकुलेशन करें, वो जब रोज़ एक यंग जनरेशन जो ट्रैवल करती है उस पर जो खर्चा आता है उनका पर डे का, और जो कार जब परचेज करते हैं उसको जो मेंटेन करते हैं उसका जो खर्चा आता है, तो नहीं परचेज करने से उनको बहुत फ़ायदा है।
तो ये जीडीपी Automobile Sector को हम जीडीपी की रीढ़ की हड्डी बोलते हैं, तो ये कितना फायदेमंद होगा अभी जीडीपी के लिए, किस तरीके से फायदेमंद होगा?
नहीं देखिए, जब कार ज़्यादा बिकती है, कार पे 28% जीएसटी लगता है, जो लग्जरी कार्स होती हैं 28% जीएसटी है, और जीएसटी में कहीं भी कोई सरकार ने चेंजेस नहीं किया। जब स्लम चल रहा था कार में, उसमें लग रहा था कि जीएसटी की रेट हमारी कम हो जाएगी, तो उसमें उस सरकार ने कम नहीं किया, क्योंकि सरकार को दूसरे फैक्टर इसमें नज़र आ रहे थे। कार जब बिकेगी, ज़्यादा बिकेगी, तो सरकार का जीएसटी का रेवेन्यू में ओवरऑल अगर आप देखें तो जीएसटी का हमारा रेवेन्यू कलेक्शन भी कम होता जा रहा है। हमारा जो 1 लाख करोड़ का जो टारगेट है वो टारगेट हमारा कम होकर के हम 90,000 करोड़ के आसपास अब घूमना शुरू कर दिया है कि वो भी लोवेस्ट है। उसमें कार सेक्टर का, Automobile Sector का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। कार जब कम बिक रही है तो ऑफकोर्स जीडीपी को डायरेक्टली अफेक्ट कर रही है, क्योंकि 40% भारत में कॉर्पोरेट सेक्टर में Automobile Sector का कंट्रीब्यूशन रहता है।
जैसा कि हम देख रहे हैं वर्ल्ड बैंक, मूडी सब लोग जीडीपी का अनुमान जो है वो गिराते जा रहे हैं, इसी कारण मोदी सरकार जो है वो जीडीपी का बेस ईयर बदलना चाहती है। तो आपको क्या लगता है कि ये फैसला कितना सही है?
देखिए, भारत में जो फाइनेंशियल ईयर जो चला आ रहा है, बिगिनिंग से हमने लिया हुआ है April to March. April to March लेने की एक वजह रही है फाइनेंशियल ईयर कि भारत में चेत बैसाख जो हिंदू हम लोग जो चल देखते हैं, महीना जो चालू होता है, चेत के महीने से नई फसल आती है, तो नई फसल के हिसाब से रामनवमी उस समय आती है, तो नया साल शुरू किया गया। जबकि वर्ल्ड वाइड जो है ये दिसंबर, जनवरी टू दिसंबर फाइनेंशियल ईयर है। अब ये बहुत दिनों से चर्चा चल रही है कि फाइनेंशियल ईयर का बेस रेट जो है हम उसको चेंज कर देते हैं, अप्रैल टू मार्च की जगह हम जनवरी टू दिसंबर कर देते हैं। ये बहुत सही डिसीजन रहेगा जनवरी टू दिसंबर करने का, क्योंकि इंटरनेशनली अगर हम लोग देखते हैं, जब कंपैरिजन करते हैं तो internationally December to January to December financial year है। और जब हम इसको फाइनेंशियल ईयर देखिए, हम कोई भी चूज कर सकते हैं, अमेरिका में अलग हो सकता है उनका फाइनेंशियल ईयर, उनका अलग हो सकता है, लेकिन ये वर्ल्ड वाइड जो है, जो ब्रिटिश कैलेंडर हमारा है जनवरी से दिसंबर, तो ये चेंज होएगा और मेरे को लगता है इसी साल से चेंज होने वाला है ये। इससे चेंज होने से रेवेन्यू में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, रेवेन्यू की रिपोर्टिंग में फर्क होएगा, रेवेन्यू की रिपोर्टिंग में फर्क होएगा और फर्स्ट ईयर में जो फर्क होएगा बाद में सब कंपैरेटिव फिगर्स चलते चलेंगे। क्योंकि ये महीना जो हमारा होता है, देखिए बरसात का जो महीना होता है, इसमें बाढ़ एंड सुखाड़, ये हम इन चीज़ों को फेस कर रहे होते हैं। जब हम दिसंबर से जनवरी से दिसंबर तक आ जाएंगे तब उस समय क्या होगा, एक हमारा एक पैरेलल हमारा पीरियड चलेगा, उसमें सारी चीज़ें, हालांकि 12 महीने का कोई भी पीरियड लेते हो सारे के सारे उसमें आ जाते हैं, लेकिन प्री डोमिनेंस किसका रहता है? प्री डोमिनेंस हमारा जो है प्रोडक्टिविटी हमारी जो होती है कैलेंडर ईयर अगर हम लेते हैं तो उसमें ज़्यादा रिफ्लेक्शन होगी और जीडीपी का सही आंकलन उसमें हो सकता है। इसलिए ये मोदी सरकार सोच रही है कि हम इसको चेंज कर दें।
तो क्या लगता है आपको कि सिर्फ एक बेस ईयर बदल देने से जीडीपी का अनुमान जो है वो पॉजिटिव में आ जाएगा, जीडीपी हमारी पॉजिटिव में आ जाएगी?
नहीं, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है कि बेस ईयर केवल चेंज कर देने से जीडीपी हमारी पॉजिटिव हो जाएगी। जीडीपी हमारी पॉजिटिव प्रोडक्शन से होएगी, हमारी वैल्यू एडिशन से होएगी, और हम जितनी मेहनत करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज सेक्टर में वो उससे होएगी, वो बेस ईयर चेंज करने से नहीं होएगा। लेकिन रिपोर्टिंग में फ़र्क पड़ जाएगा, चूंकि हम, हम जैसे हमने जीएसटी अब हम लेके आ गए, जीएसटी लेके आ गए, 17 प्लस एक्ट को हमने डिमोलिश कर दिया, एक नया एक्ट लेके आ गए। अब बात यह चल रही है कि इनकम टैक्स एक्ट को भी हम एबॉलिश कर दें, यह भी कहीं ना कहीं चर्चा में है। और उसके बाद जो है हम बैंकिंग ट्रांजैक्शन टैक्स एक्ट लेके आ जाएं। देखिए, change is the rule of life, आपको एक्सपेरिमेंट करते रहना पड़ेगा और सही तरीके से अगर अपने फाइनेंशियल इकोनॉमिक की रिपोर्टिंग करनी है तो उसमें भी अगर ये एक्सपेरिमेंट किया जाता है कि बेस ईयर चेंज करने से हमारी रिपोर्टिंग सही होती है, इसको करना चाहिए। लेकिन मैं इसको नहीं मानता केवल बेस ईयर चेंज करने से आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी, प्रोडक्टिविटी तो एक्चुअल काम करने से बढ़ेगी।
तो आपको क्या लगता है कि ये मंदी का दौर था या फिर है या फिर ज़्यादा देर तक नहीं चलेगा? आपको मंदी के दौर को लेके क्या लगता है?
देखिए, ये इकोनॉमिक स्लो डाउन और मंदी जिसकी हम बात कर रहे हैं,
क्योंकि क्योंकि हाल ही में हमने देखा था कि अंबानी जी ने भी ये बात मानी थी कि भारत इस वक्त मंदी की तरफ बढ़ रहा है।
देखिए, एक होता है क्लिनिकल कोरिलेशंस। हम मंदी की बात करते हैं, मंदी की बात हम इसलिए कर रहे हैं कि हमारी पिछले तिमाही में जीडीपी रेट पाँच परसेंट हो गई, जो सात परसेंट के आसपास चल रही थी, और डाटा झूठ नहीं बोलते तो हमें यह मानना पड़ेगा कि भारत की जीडीपी रेट, लेकिन जीडीपी रेट ये पहली बार भारत में कम नहीं हुई है, तीन परसेंट के आसपास भी गई है। तो ये जो डाटाज हैं हम इसको क्लिनिकल कोरिलेशन करते हैं तो मार्केट में ऐसा नहीं लगता। मार्केट में अभी दिवाली गुजरी है, हमने देखा है कि कोई भी मार्केट, किसी भी मॉल में चले जाओ आप, दिल्ली के आप चांदनी चौक में चले जाओ, आप, आप नया बाजार में चले जाओ, सदर बाजार में चले जाओ, करोल बाग में चले जाओ, आपको कोई भी मार्केट खाली नहीं मिलेगा, ज़बरदस्त रस है। आप सोने की बिक्री में चले जाओ, सोने की बिक्री मतलब कई टन सोना बिका है, तो कहीं से भी नहीं लगता कि भारत में मंदी है। ये एक फैब्रिकेटेड मंदी है। फैब्रिकेटेड मंदी ये क्रिएट इसलिए की गई है क्योंकि जब पिछले अभी बजट आया वहाँ पर हमने डॉलर फाइव ट्रिलियन Economy की बात करी इस सरकार ने, और वो फाइव ट्रिलियन Economy नहीं अचीव किया जा सकता तो भारत में कुछ जो वेस्टेड इंटरेस्ट वाले लोग हैं उसको साबित करने के लिए वो मंदी की बातें कर रहे हैं और एक इस तरीके का मार्केट में चीज़ें फैला रहे हैं कि भारत में मंदी है।
अभी आपने सोने की बात करी तो हम अब पिछले कुछ महीनों से देख रहे थे कि सोना बहुत तेज़ी से बढ़ रहा था, उस पर लोग ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे थे, लेकिन अभी बीते एक महीने की बात करें, जब फेस्टिव सीजन की ही बात करें तो सोने में हमें गिरावट देखने को मिली। लोगों का ये अचानक से क्यों उसमें इन्वेस्ट करने का इंटरेस्ट खत्म हो गया?
देखिए, भारत जो है, भारत में ग्लोबलाइजेशन नाइन्टीज़ के बाद शुरू हो गया और ये वर्ल्ड वाइड ग्लोबलाइजेशन जो हुआ तो ये सारे प्राइसेस जो होते हैं ये डिमांड एंड सप्लाई अफेक्ट करता है, ये और कोई फैक्टर इसको अफेक्ट नहीं करता। जब डिमांड बढ़ जाती है प्राइस बढ़ जाते हैं, डिमांड कम हो जाती है प्राइस कम हो जाते हैं, और इंटरनेशनल मार्केट भी इसको कहीं ना कहीं अफेक्ट कर रहा होता है। और इंटरनेशनली भी हम देख रहे हैं सोने के भाव में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, सब जगह मोर और लेस सेम भाव हैं।
तो क्या लोगों ने ट्रेड वॉर के डर से भी सोने में इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दिया?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं था, ट्रेड वार ऐसा कहीं कुछ नहीं है भारत में। हम लोग समझते हैं कि इंटरनेशनल मंदी चल रही है तो भारत में भी उसकी मंदी आएगी। देखिए, हमने अमेरिका में जब सुपर मंदी आई थी 2008 के आसपास, हमने देखा भारत को वहाँ के सारे बैंक फ्लॉप हो गए थे, भारत का कोई बैंक फ्लॉप नहीं हुआ। तो भारत की Economy और उसके पैरामीटर्स इतने मजबूत हैं कि भारत को अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऑफकोर्स अगर किसी की तबीयत खराब होती है तो बुखार भी उसको हो जाएगा, लेकिन वो ठीक हो जाता है और Economy अभी मेरे ख्याल से सही दिशा में चल रही है।
ट्रेड वॉर फायदा देगा या फिर नुकसान भारत के लिए?
नहीं, कोई भी वार होता है वो नुकसान तो करता ही है। आ, हमारा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट उससे अफेक्टेड होगा, फ़र्क तो पड़ता है।
हाल ही में निर्मला सीतारमन जी ने जब टैक्स में चेंजेस किए थे तो उनका ये बोलना था कि हम इसलिए कर रहे हैं ताकि जो चीन से कंपनियां जा रही हैं वो भारत में आ सकें।
नहीं, वो तो एफडीआई अट्रैक्ट करने का एक टारगेट होता है। अब भारत सरकार ने 15% आपको उन कंपनीज पर टैक्स लगा दिया जो नई कंपनी बनती है और जो, जो मैन्युफैक्चरिंग करेंगे।
पंद्रह परसेंट एक बहुत ज़्यादा इंसेंटिव है। अब जो भी इंटरनेशनल कंपनी होती है, जो मल्टीनेशनल कंपनी होती है, वो वैसी जगह चुनती है जहाँ पर उनको टैक्स रेट कम से कम मिले, जहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर बहुत अच्छा हो, जहाँ पर स्टेबिलिटी हो, सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है और डेमोक्रेटिक कंट्री हो। भारत सारे के सारे पैरामीटर्स पूरा कर रहा है। केवल टैक्स रेट में हम लोग पच्चीस परसेंट और तीस परसेंट में अटके हुए थे और सारी कंपनी चाइनीज़ चली जाती थी कि चाइनीज चाइना में उनको बहुत सारे ये सारे बेनिफिट मिलते थे। अब ये चीज़ जो एफ डी आई को अट्रैक्ट करने का ये जो चेंजेस किए गए, पंद्रह परसेंट वाला चेंजेस किया गया, ये देखिए ट्रेड वार का हिस्सा नहीं है। हम इंटरनेशनल फंड को भारत में लाना चाहते हैं और ये हमारी अपनी अपनी इंडिपेंडेंट कंट्री है, हम सारे डिसीजन इस तरीके के ले सकते हैं। तो ये बहुत एक इंसेंटिव दिया उन लोगों को कि आप भारत में आइए, क्योंकि भारत में सारी सुविधाएं अब सरकार प्रदान कर रही हैं।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।